हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आपका agriculture technology YouTube channel पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं कि क्या हमारे किसान भाई अपनी सब्जियों पर, फसलों पर एक साथ अपनी फसलों पर इस कॉम्बिनेशन का छिड़काव कर सकते हैं या फिर नहीं, क्या घोल आपस में रिएक्शन करेगा। तो आज का जो मिक्सिंग टेस्टिंग जो हमारी वीडियो है कि क्या आप सागरिका, जो कि एक सीवीड एक्सट्रैक्ट है, सागरिका को सल्फर 80 परसेंट को, humic acid को यानी पोटेशियम ह्यूमिक को और एनपी के घुलनशील खाद 19 19 19 को क्या आपस में मिक्स करके आप स्प्रे कर सकते हैं या फिर नहीं। सागरिका एक प्रकार की प्लांट ग्रोथ प्रमोटर है जो कि हमारी फसल पर यदि आप स्प्रे करते हैं तो वनस्पतिक बढ़वार काफ़ी अच्छी होगी, फल फूलों की संख्या अच्छी आएगी। सागरिका का जो डोज है पंद्रह लीटर पानी में पच्चीस से तीस एम एल की दर से आप छिड़काव कर सकते हैं। और वहीं सल्फर अस्सी परसेंट की बात करें तो इसका जो काम है पाउडरी मिल्ड्यू इसके ऊपर काफ़ी अच्छा काम करती है। और इसका जो डोज है जो सल्फर अस्सी परसेंट वाली है पंद्रह लीटर पानी में आप पचास ग्राम की दर से छिड़काव कर सकते हैं। और हमारे पास है humic acid granules form वाला। Humic acid का जो डोज है पंद्रह लीटर पानी में आप यदि स्प्रे कर रहे हैं तो लगभग तीस से चालीस ग्राम की दर से आप छिड़काव कर सकते हैं। जो humic acid है वाइट रूट रेशेदार जड़ों का निर्माण करता है, जिससे पौधा ज़्यादा से ज़्यादा पोषक तत्वों को ग्रहण कर पाता है। इसके अलावा एन पी के घुलनशील खाद उन्नीस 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 है, जिसमें एन पी के का एकदम बैलेंस है उन्नीस परसेंट। तो उन्नीस परसेंट उन्नीस परसेंट उन्नीस परसेंट नाइट्रोजन फास्फोरस पोटास का इसमें कॉम्बिनेशन है। और यदि आप एन पी के घुलनशील खाद उन्नीस उन्नीस का स्प्रे करते हैं तो इसका जो डोज है पंद्रह लीटर पानी पचास ग्राम से लेकर सत्तर ग्राम के आसपास का डोज जाता है। तो ये तो थी बेसिक जानकारी, हमने आपको डोज बता दिया है। तो आपको रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि इसी प्रकार यदि आप वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो पर मिक्सिंग टेस्टिंग करने वाले हैं। तो हम सबसे पहले बारी बारी से घोल लेते हैं। टेस्टिंग के लिए दो लीटर पानी काफ़ी है। इस पर हम सबसे पहले घुलनशील खाद एन पी के को मिक्स कर लेते हैं, उन्नीस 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 को। इसको हम ठीक तरीके से घोल लेते हैं। अब हम इस पर मिक्स करेंगे सल्फ़र को, जो अस्सी परसेंट वाली है सल्फ़र। यह एक फफूंदनाशक का भी काम करती है, खाद का भी काम करती है। और हमारे किसान भाइयों को पता है कि सल्फ़र कई प्रकार से काम करती है और हमारी फसलों पर काफ़ी अच्छा वर्क करती है। एक खाद भी है और एक कॉन्टैक्ट फंगिसाइड भी है। और सेकेंडरी माइक्रोन्यूट्रिएंट है, द्वितीयक पोषक तत्वों में से एक है सल्फ़र, जो कि हमारी फसल पर काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है। तिलहनी और दलहनी क्रॉप पर स्पेशल यदि आप इसका प्रयोग करते हैं तो रिजल्ट में भी काफ़ी आपको अच्छे परिणाम देखने के लिए मिलेंगे। इसको भी हम ठीक तरीके से घोल देते हैं सल्फ़र को।
और ठीक तरीके से मिक्सिंग कर देते हैं। अब हम इस पर मिक्स करेंगे सागरिका को, जो कि एक सीवीड एक्सट्रैक्ट है, समुद्री शैवाल से निर्मित है। तो हमने ठीक तरीके से इन दोनों को आपस में उन्नीस उन्नीस को और सल्फ़र को ठीक तरीके से घोल दिया है। अब हम सागरिका को मिक्स करते हैं। ये प्राकृतिक उत्पाद है, इसको भी हम ठीक तरीके से घोल देते हैं सागरिका को। और जो भी हम डोज ले रहे हैं मेज़रमेंट के हिसाब से ही ले रहे हैं, और हमने आपको जो डोज बताया है उसी के हिसाब से आप स्प्रे कर सकते हैं। इसको भी हम ठीक तरीके से घोल देते हैं। अब इसको थोड़ा सा मिक्सिंग ज़रूर कर देते हैं और अब हम इस पर humic acid को मिक्स करेंगे। और ये है humic acid, हमारे पास ग्रेन्यूल्स फॉर्म वाला था, हमने पहले से ही घोल लिया है। और humic acid को यदि आप स्प्रे के माध्यम से प्रयोग कर रहे हैं तो एक अलग बाल्टी पर पहले आप घोल लीजिए, उसके बाद मिक्स करें। तो ये हमने humic acid घोल लिया है, अब हम इसको मिक्स करते हैं। इसको भी ठीक तरीके से घोल देते हैं और ठीक तरीके से मिक्सिंग कर देते हैं और थोड़ा सा बीट कर लेते हैं मिक्सिंग करने के बाद। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो घोल है वो फट चुका है। तो प्लीज़ आप सागरिका को, humic acid को, सल्फ़र 80% को और एन पी घुलनशील खाद उन्नीस उन्नीस को आपस में मिक्स करके स्प्रे ना करें। ये क्यों फटा है कृपया ध्यान से सुनिए। तो दोस्तों जो humic acid है उसको आप अलग ही यदि प्रयोग करेंगे तो humic acid के बराबर रिजल्ट आएंगे। Humic acid को ज़्यादा कॉम्बिनेशन के साथ यदि आप ऐड करते हैं तो humic acid के न केवल humic acid के बल्कि जो भी आपने कॉम्बिनेशन को मिक्स humic acid के साथ कर रहे हैं उन सब के रिजल्ट कम हो सकते हैं। तो याद रखना है humic acid को अलग ही आप प्रयोग करें। यदि आप इन चारों को आपस में मिक्स करके प्रयोग करते हैं तो आप देख सकते हैं ये जो घोल है ये फट चुका है, शायद आप क्लियर देख पा रहे हो। जो घोल है वो दूध की तरह फट चुका है। तो आप इन चारों को आपस में मिक्स करके प्रयोग ना करें। उम्मीद करते हैं इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने के लिए ज़रूर मिला होगा। धन्यवाद।